तो दोस्तों बहुत सारे रिपेर वीडियो आप आगे देखने वाले हो और बहुत सारे रिपेर वीडियो आपने अल्रेडी देख भी लिए है लेकिन जब आप रिपेर करते हो तो कौन से टूल्स आपको इस्तमाल करने चाहिए या कौन से टूल्स मैं इस्तमाल करता हूँ व कैसे यह आपका लाइफ एजी बना देंगी तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा मेरा सॉकिट सेट जो मैं हर रोज इस्तमाल करता हूं दोस्तो और यह सॉकिट सेट इस्तमाल करके मेरा काम कितना आसान हो जाता है मेरा कितना टाइम बच जाता है और इंजरीज भी कम हो जाती है दोस्तों तो ये सॉकिट सेट मैं आपको आज दिखाऊंगा इस वीडियो में चले वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों ये है तापारे का सॉकिट सेट इसको अगर मैं खोलूंगा तो इदर आप देख सकते हैं इदर तापारे लिका हुआ है अभी चोबी टू बॉक्स लिया था तो अभी बहुत सारे साल हो गए 5-6 साल हो गए तब तो इसकी रेट कमती अब इसकी रेट कितनी हुई है तो आपको मेरे दिये हुए लिंक पे जाके मालूम पड़ेगा तो अभी चलिए नजदिक आये और नजदिक से दिखते इस सॉकिट सेट में क्या क्य आता है वो और किस्त के लिए यह सब इस्तों होता है दूस्तों चलिए पहले इस सॉकिट सेट को खोलते है अभी स के हैंडल जो है उसका भी एक कनेसम है दोस्तो ऐसे अगर आप इसको बंद करोगे तो इसको आप हैंडल जैसा इस्तमाल कर सकते हो और इस टूल बॉक्स को इजिली कर सकते हो इसको अनलॉक करने के लिए आपको हैंडल जो है वह ऐसा स्लाइड करना पड़ेगा और तब जाके आपका टूल बॉक्स जो है वह खुलेगा अब यह तापार्या का सॉकिट स वो सब इसके उपर ऐसे डायग्राम करके लिका हुआ रहेगा तो मेरा जो सॉकिट सेट है उसमें 11 नंबर सॉकिट से चालू हो जाता है मुझे मालूम नहीं वो लोग ने 10 नंबर सॉकिट इसमें क्यूं नहीं रखा क्योंकि 10 नंबर सबसे कॉमन सॉकिट होता है अब यह वाला मतलब यह रोड अब देख सकते हो इसमें एक बड़ा वाला रोड भी आता है इसके साथ आता है जो भी आता है दोस्तों इस बॉक्स के अंदर उसका डायग्राम इसके ओपर लिका हुआ रहेगा और जो भी सॉकिट इसके साथ आते है वो सब इदर ऐसी अच्छी तरह से डायग्राम से लिके हुए रहेंगे तो जब आप बॉक्स करिदने को जाते हो तो यह डायग्राम जरूर चेक कीज़ेगा क्योंकि जो भी आपको इस बॉक्स के अंदर मिलता है वो आपको मालूम होना चाहिए अब इदर आप देख सकते हो यह है एक 10 नमर का सॉकिट यह लॉंग नोज सॉकिट है लेकिन यह इस बॉक्स के साथ नहीं आया है इसको मैंने सेपरेटली करीदा है दोस्तो क्योंकि कभी-कभी यह यूसफुल हो जाता है टाइट स्पेसिज में डालने के लिए तो ऐसे सॉकिट जो है वह सेपरेटली भी आपको मिलते है दोस्तो है नर्टस जो है, वह procesS Minute का और दोसफी आड्ट जाता की है दोस्तों हो टोस्ते है बुक्स को äपके सेट के होने ही जाइए इसको याद रखेगा अभी इस बॉक्स के सचेज्ट नहीं आता है दोस्तों इसको मैंने बहुत कम बार इस्तमाल किया है लेकिन बहुत ही important जगों पर इस्तमाल किया है यह जहां आपको branch डालने को नहीं मिलता है उन जगों पर आपको इस्तमाल करना पड़ता है इसका तोड़ा demonstration में आपको दूंगा अगर आप इस extension को आपके branch के उपर इसे connect क पड़ेगा यह बहुत ही कमाल का socket set है दोस्तों आगे देखते रही है क्योंकि और भी बहुत सारे स्पेशलिटी से इस socket set को अभी यह रहा इसका branch इमेन व्रेंच है जो मैं हर बार इस्तमाल करता हूं इसको आप एक साइड में lock कर सकते हो यही कासियत मुझे इसकी सबसे अभी तक नहीं दिया है तो इस फ्रेंच के ऊपर अगर आक जब ना पर लगाते हो तो अबटन प्रएस करके opened को अधार डालना है और आपका socket उडशा बात में जिस साईड भी आप इस socket को गुमाना चाहते हो उस साईड में आपको लौक करना है socket को बहार निकलने के लिए button को फिर से प्रेस करना है और socket को pull out करना है इतना आसान सिस्टम है वो आपने देखी लिया है दोस्तों बाद में इसके साथ आता है L-Wrench अधी बात इसे कंच करने के बाद बाद में आप अलेती प्रसित रख इसकेन करें सब्सक्राइब गर आती है जो और फर योट तीरह वाला फीज बोटिसmos isa nenek जहां peace हो चोछ ऐसे ऑड़र भी एसके तीच रख पाइंग सकते हैं जोस्ती है अर फैसित चे आप serious पाइप में घुसा वे तो आपको और भी लेवरेज मिलेगा कोई पी कितना बी टाइट बोल्ट जो है वह आप आसाने से निकल सकते हो बाहर अब इस चोटे रोड के उपर भी आप ऐसे सॉकेट को कनेक कर सकते हो और कौन से अब नाटिया बोल्ट को बहारRIS निकल सकते हैं कितना हैलपफुल ले टूल है वह आप देख दोस्तो 24 mm आपके साथ कितना बड़ान को बहुत को मेंस भी कारी करें तोग की वर कँवेर्टा बैलों का एक सब्सक्राइब को वस्तिट निसर वे सबस्क्राइब करके के उपर अगर आप इस सॉकिट को लगाते हो तो वह स्लिप होने के बहुत ही कम चांसिस है उतने आसानी से वह स्लिप नहीं होने वाला है क्योंकि नाट या बोल्ड का वह अच्छा ग्रिप पकड़ देता है अब यह 10 mm का लॉंग नो सॉकिट जो है वह एंटी स्लिप सॉकिट नहीं है तो इसके अंदर अगर आप देखोगे तो कितने कम साइट से वह आप देखे सकते हो तो ऐसा वाला सॉकिट जो है वह स्लिप होने के ज़्यादा चांसिस रहते हैं तो सॉकिट करेते समय यह जरूर चेक कीज़ेगा अगर वह एंटी स्लिप सॉकिट है या नॉमल नहीं है समय मुणैंकर रहते हैं तो इसे वाले वाला के सॉकिट जो है li Victory ग्रीप स्लिप मिलता है अगर आप आप पाने को हाथ में रखोगे तो उसका आपको अच्छा ग्रिप नहीं मिलता है आपका जो पाम का यह रहा है वो दुखने को चालू हो जाती है लेकिन इसका रबर हैंडल जो है वो बहुत ही अच्छा ग्रिप आपको देता है और कौन से भी टाइट नट के उपर आप अच्छा पोर्स डाल सकते हूँ बहार निकलने के लिए और कंट्रोल्ड फोर्स डाल सकते हूँ मतलब जब वो नाट या बॉल्ट हो जाएगा तो आपका हाथ और किदर जाके बैटके आपका हाथ इंजड नहीं होगा अब इसको अच्छी तरसे कंट्रोल कर सकते हो क्योंकि ग्रिप अच्छा है और नट लूज होने के बाद स्लीप नहीं होगा अब यह सब सॉकिट रोड जो भी सके अंदर है वो स्टेनलस स्टील से बना हुआ है दोस्तों बहुत ही अच्चे स्टेनलस स्टील से बनाया हुआ है इसका आवाज आप सुन सकते हो इतने आसाने से बैंड या तूटने वालो में से नहीं है दोस्तो तो अगर आप एक DIY हो, हॉबिस्ट हो या कुद के रिपेस करते हो रोज तो ये वाला सॉकेट सैट जो है वो आपके लिए must have है अभी सॉकेट सैट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूगा या इधर स्क्रिन के ओपर कहीं भी डाल दूगा ये एक affiliate लिंक रहेगा दोस्तो अगर इस लिंक के ओपर जाके आप कुछ भी करेते हो तो उसके ओपर मुझे तोड़ा commission मिलेगा अब दर जाके इसके latest rates चेक आउट कर सकते हो और चाहे तो इस socket set को purchase कर सकते हो तो दोस्तो ये है तपरे का socket set जो आप इस्तेमाल कर सकते हो आपके हर रिपैज में और आसानी से आप आपके nuts और bolts जो है वो निकाल सकते हो बाहर तो इदर में एक disclaimer डालना चाहूंगा दोस्तो ये एक paid promotion नहीं है ये socket set मैंने खरीदा था छे साल पहले 2000 रुपया में तो इदर में कुछ भी promote नहीं कर रहा हूँ लेकिन ये socket set मेरा बहुत कामका socket set है तो अगर आप एक DIY हो या एक hobbyist हो तो ये socket set आपके लिए सोना जैसा है दोस्तो ये आपके लिए एक must have tool set है जिसको आप हर रोज इस्तमाल करोगे कोई भी repair करने के लिए इसको आप plumbing में में इस्तमाल कर सकते हो car repair में भी इस्तमाल कर सकते हो bike repair में भी इस्तमाल कर सकते हो तो मैं उम्मिद करता हूँ आपको ये वीडियो यूसफुल लगा है और बहुत कुछ सिखा है अपने इस वीडियो में तो इस वीडियो में इतना है दोस्तो और अब मैं मिलूगा आपको मेरे अगले वीडियो में और एक टूल के साथ तो अपना कयाल रखेगा